नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर इंटरनेशनल अफेयर्स अपडेट लेकर एक बार फिर से हाजिर हूं मैं आपके साथ अपर्णा मौजम और हमारे साथ हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के एक्सपर्ट पुनीत मिश्रा। लगातार पुनीत मिश्रा की हेल्प से, उनके ज्ञान से हम डिकोड करने की कोशिश करते हैं तमाम उन अफेयर्स को जो पूरे विश्व में अलग-अलग जगहों पर हो रही हैं तमाम गतिविधियां, चाहे वो युद्ध से जुड़ी हुई अपडेट हो या फिर जो कूटनीतिक चालें चली जा रही हैं अलग-अलग देशों की ओर से, उन तमाम मसलों को हम समझते हैं। पुनीत सरल और सहज शब्दों में उन चीजों को आपके सामने रखते हैं। और आज एक बार फिर हम दोनों ही आपके सामने क्यों हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ी खबर आ रही है इजराइल से, जहां पर युद्ध विराम की खबर है। क्या इजराइल युद्ध से पीछे हट रहा है? क्योंकि उसने कहा था कि जब तक वो तमाम गाजा में जो जितने भी उसके विरोधी तत्व हैं उनको खत्मा नहीं करेगा, खात्मा नहीं करेगा, तब तक पीछे नहीं हटेगा। लेकिन फिर क्यों युद्ध विराम की ये खबर आ रही है? सबसे बड़ी अपडेट क्या है, जानेंगे हम पुनीत से। पुनीत।
देखिए, युद्ध विराम की खबर इसलिए आ रही है क्योंकि ईयू की तरफ से भी ये कहा गया कि आप युद्ध विराम कर दीजिए। यूएन की तरफ से भी कह दिया गया इजराइल को कि आप युद्ध विराम कीजिए। दरअसल इससे पहले बहुत बड़ा अटैक भी हुआ है और इजराइल ने कई सारे ठिकानों को निशाना बनाया, चाहे वो वेस्ट बैंक की बात हो या फिर गाजा की बात हो।
हम्म।
ख़ास तौर पर खान यूनुस जो कहा जाता है वो खान यूनुस एक शरणार्थी शिविर है, वहाँ बहुत निशाना बनाया है। इसके अलावा जेनिन शहर को निशाना बनाया है। इसके अलावा और कई सारे ठिकाने हैं जहाँ पर निशाना बनाया। और वहाँ पर अगर देखा जाए तो कुछ क्षेत्र तो ऐसे हैं जहाँ पर 20 सालों में, बीते 20 सालों में सबसे बड़ा अटैक इसराइल की तरफ से हुआ है।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात अपर्णा ये है कि वहाँ बॉम्ब शेलिंग हो रही है। ऐसा नहीं कि मिसाइलें छोड़ी जा रही हैं जैसे hezbollah छोड़ रहा है ना इसराइल पे, वैसा नहीं है कि दूर से बैठकर हमला हो रहा है।
हम्म, हम्म।
वहाँ पर इजरायली सेना घुसी हुई है और इजरायली सेना ने घेर लिया है कुछ इलाके को।
हम्म।
और ये कल जो खबर आई थी वो सबसे बड़ा हमले की खबर निकलकर सामने आई थी, जिसमें मैं आपको बताऊं कि तुलकेरेम, नबलस और तुबास के साथ ही जेनिन शहर को निशाना बनाया गया।
हम्म।
और यहाँ पर जो फिलिस्तीनी सरकार है या वहाँ पर जो जिम्मेदार हैं उनकी तरफ से ये बात कही गई कि करीब 77 लोग इसमें फिलिस्तीनी जो हैं मारे गए हैं और कई सारे इसमें ज़ख्मी हुए हैं। हालांकि इजराइल की तरफ से ये कहा गया कि जो हमला किया गया है उसमें ऐसे कम फिलिस्तीनी कमांडर्स जो हैं हमने उनको मारने का काम किया। एक मस्जिद जो है उसके ऊपर भी हमला हुआ और वहां से भी 5 कमांडर्स को मार गिराने का दावा इजराइल की तरफ से किया गया है। लेकिन अब यहाँ पर शांति की बात हो रही है।
शांति की बात हो रही है, लेकिन इजराइल का पुनीत जो आ, काम करने का तरीका है या दुश्मनों से निपटने का तरीका है, कहा जाता है कि वो बहुत ही क्रूर है, निर्दयतापूर्ण वो आ, हमले करता है। उसमें कितने बच्चों की जानें गई हैं, कितने लोगों जो आम लोग हैं उनकी जनहानि हुई है, इसका तो जो आंकड़ा बताया जा रहा है, सामने आ रहा है, उससे कई ज़्यादा जनहानि हुई ये कहा जा रहा है। और तो और जो शरणार्थी कैंप है उनमें भी लगातार हमले हो रहे हैं।
जी हाँ, शरणार्थी कैंप में हमले हो रहे हैं और इसराइल की तरफ से ये कहा जा रहा है दरअसल बार-बार कि हम लोगों को निशाना नहीं बना रहे हैं, हम उन लड़ाकों को निशाना बना रहे हैं जो शरणार्थी कैंप में छिपकर हमारे ऊपर हमला करने की प्लानिंग कर रहे हैं। लेकिन ये, ये फिलिस्तीन की तरफ से ये बार-बार कहा जा रहा है कि जो आप हमला कर रहे हैं या इसराइल की तरफ से जो हमला हो रहा है इसमें महिलाएं और बच्चों को भी निशाना बनाया जा रहा है।
हम्म।
कई लोग तो जिंदा जल गए, कल खबर ये आई कि कई लोग जिंदा जल गए, वहाँ उनको बचाने वाला भी कोई भी नहीं था। तो ऐसी दर्दनाक तस्वीरें या ऐसी दर्दनाक खबरें जब आती हैं तो इसराइल पर उंगली भी उठती है। एक चीज़ और मैं आपको बताऊं, देखिए बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है ये कि एक तरफ तो हम ये मानते हैं और जानते हैं कि इसराइल जो है वो आ, आ, पूरा देश एक है, इस मुद्दे पर पूरा देश एक होकर लड़ रहा है, लेकिन वहां पर भी अंदर ही खाने, भले ही छोटे पैमाने पर, लेकिन वहां पर भी ये आवाज़ें उठने लगी हैं कि ये संघर्ष विराम होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये संघर्ष विराम क्यों होना चाहिए? क्योंकि लोग दोनों तरफ से हानि हो रही है और सबसे ज़्यादा फिलिस्तीनियों को नुकसान हो रहा है, और इसीलिए वहाँ के कुछ लोग जो छोटा एक तबका कह सकते हैं या छोटा ग्रुप कह सकते हैं, उसका इतना प्रभाव नहीं है, लेकिन राजनीतिक रूप से उनको परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। ये भी खबर आती है सामने कि वो लोग जो हैं वो चाहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस मुद्दे को उठाया जाए, अंतर्राष्ट्रीय समर्थन, हाँ अंतर्राष्ट्रीय समर्थन मांगा जाए।
हस्तक्षेप हो मतलब, जी।
लेकिन इस बीच जहां तक हम बात कर रहे थे शांति की, तो शांति की बात क्यों हो रही है या युद्ध विराम या संघर्ष विराम क्यों हो रहा है?
मैं बिल्कुल उसी सवाल पर आने वाली थी, लेकिन पहले एक और चीज मैं समझना चाह रही थी आपसे कि देखिए युद्ध विराम की बात कही जा रही है, यहाँ पर युद्ध विराम का मतलब ये नहीं है कि इजराइल डर गया हो yahya sinwar से या अपने खिलाफ उठ रहे आक्रोश से या दबाव जो बन रहा है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उससे, नहीं, इसके पीछे की वजह कुछ और है। वजह पुनीत समझाएंगे।
देखिए दरअसल ईयू की तरफ से, यूरोपियन यूनियन जो है उसकी तरफ से ये कहा गया है कि वहां पर टीकाकरण अभियान चलाना है। अब
जहां पर लोग मारे जा रहे हैं, बच्चे, महिला, पुरुष, जनहानि हो रही है, वहां पर टीकाकरण की बात।
हाँ, वहाँ टीकाकरण की बात इसीलिए हो रही है क्योंकि फिलिस्तीन स्वास्थ्य विभाग जो है उसकी तरफ से ये कहा गया कि वहाँ पर पोलियो का एक मरीज मिला है। और देखिए पोलियो को पूरी दुनिया से ख़त्म करने के लिए कितने बड़े पैमाने पर, अगर भारत की ही बात कर लें तो कितने सालों से लगातार पोलियो की दवा और टीकाकरण ड्रॉप्स जो हैं उसके लिए कितने बड़े पैमाने पर पूरी दुनिया में अभियान चलाया जाता है।
हम्म।
तो ये इसीलिए वहाँ पर दरअसल 25 सालों में एक ऐसा केस सामने आया जो 10 साल के बच्चे का एक ही केस सामने आया, लेकिन ये जो है आगे कहीं बढ़ ना जाए और ख़तरनाक दुनिया के लिए ना हो जाए, इसीलिए यूरोपियन यूनियन की तरफ से भी ये कहा गया कि यहाँ पर टीकाकरण के लिए यहाँ पर शांति होनी ज़रूरी है।
क्योंकि वो एक मामला पूरी दुनिया के लिए खतरे की घंटी की तरह है, अलार्मिंग है कि देखिए ये एक मामला आया है, आगे और मामले बढ़ ना जाए, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इन्हें इसी वक्त इनकी रोकथाम करना ज़रूरी है। पुनीत, जो अपडेट्स मिल रही हैं वो क्या बता रही हैं कि क्या जब तक पूरा वैक्सीनेशन ये ड्रिल नहीं हो जाएगा तब तक युद्ध विराम रहेगा?
देखिए, अभी तो कुछ चीज़ें क्लियर नहीं हो पाई हैं कि क्या इस मामले में इजराइल की तरफ से कोई ऑफिशियली कुछ बात तो सामने नहीं आई है, लेकिन आपको ये भी बताऊं कि यूएन महासचिव जो हैं उन्होंने भी ये कहा है कि तत्काल प्रभाव से, क्योंकि देखिए बात ये नहीं है, इसके अलावा वैक्सीनेशन तो एक महत्वपूर्ण मसला है ही, पोलियो जैसी बात अगर यहाँ पर सामने आ रही तो बहुत महत्वपूर्ण मसला हो जाता है।
हम्म।
इसके अलावा जिस तरीके से वेस्ट बैंक में या फिर गाजा पट्टी में या फिर खान यूनुस में जिस तरीके से इजराइल के तेज़ी से हमले हुए हैं, दूसरी तरफ hezbollah जो है वो लगातार नाराज़ है और लेबनान से लगातार हमले पर हमले कर रहा है, फिर इजराइल भी उसके ऊपर फाइटर जेट से हमले कर रहा है।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये बड़े युद्ध की तरफ और बढ़ सकती हैं और ऐसे में ये बड़े युद्ध की ओर अग्रसर ना हो, पूरी दुनिया जो है ये स्थिति बन रही है, रूस यूक्रेन के बीच भी युद्ध चल रहा है, तो पूरी दुनिया में शांति की ज़रूरत इस वक्त बहुत ज़्यादा है। और ऐसे में हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि इसराइल शायद इस बारे में सोच रहा हो और दुनिया में एक बार शांति छा जाए, क्योंकि हमको भी ऐसी खबरें या ऐसी खबरों पर चर्चा करने में बहुत ज़्यादा मज़ा तो नहीं आता है, लेकिन पूरी दुनिया और देश दुनिया में क्या चल रहा है ये बताना दर्शकों को ज़रूरी है।
बिल्कुल।
और इसलिए माना जा रहा है कि इसराइल में अब इसराइल जो है हमले जो कर रहा है वो शांति हो जाए, क्योंकि एक चीज़ और है कि hezbollah की तरफ से ये कह दिया गया था कि हमास से जो संघर्ष इसराइल का चल रहा है, अगर इसराइल उतना अटैकिंग नहीं होता है और शांति चाहती है तो हम भी हमले बंद कर देंगे।
देखिए, सही बात आपने कही कि युद्ध कहीं भी होता है उसका असर हर तरफ देखने को मिलता है और युद्ध विराम थोड़े समय के लिए ना हो बल्कि हमेशा के लिए ही हो जाए, जहाँ जहाँ युद्ध चल रहे हैं वहाँ विराम लग जाए, ये सब जो प्रार्थना है, दुआ है, हर कोई कर रहा है, हम भी करते हैं। लेकिन क्योंकि हमारा ये पेशेवर मजबूरियां हैं कि जो तमाम हलचलें हैं उनकी जानकारी आप तक पहुंचाना है, इसके लिए पुनीत बहुत आलोचनाओं का सामना भी हमें करना पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल, कई बार करना पड़ता है।
लेकिन तमाम जो चीज़ें हैं, चाहे वो वैश्विक स्तर पर हो या देश हमारा राष्ट्रीय स्तर पर हो, उन तमाम चीज़ों की जानकारी हम आपको देते रहते हैं, आगे भी देते रहेंगे। फिलहाल इस संवाद में इतना ही, नमस्कार।
धन्यवाद।